हेलो फ्रेंड्स, मैं Sunita Verma और स्वागत है आपका मेरे channel gardening tips by Sunita Verma पर। फ्रेंड्स, क्या आप जानते हैं कि तुलसी के पत्तों को चबाना नहीं चाहिए और तुलसी जी को पूजनीय क्यों माना जाता है? फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे कि तुलसी जी के पत्ते को चबाना क्यों नहीं चाहिए। तुलसी का जो पौधा होता है वो हिंदू धर्म में सबसे महत्वपूर्ण पौधा माना जाता है और शास्त्रों में कहा गया है कि हर घर के आंगन में तुलसी जी का पौधा जरूर होना चाहिए, नहीं तो लक्ष्मी जी रूठ जाती है। फ्रेंड्स, नहीं तो लक्ष्मी जी रूठ जाती है, ये एक बात ही इस पौधे की उपयोगिता को सिद्ध करती है। इस पौधे का उपयोग अनेक रोगों में होता है और जब रोग नहीं होंगे, हमारी सेहत अच्छी होगी और तो लक्ष्मी जी के आने के रास्ते अपने आप ही खुलने लगेंगे, क्योंकि हेल्थ इज वेल्थ. और अगर इस पौधे में पाए जाने वाले हम केमिकल्स का नाम लेने लगे तो एक पूरा का पूरा वीडियो इसी में बन जाता है। यानी कहने का मतलब यह है कि जितने भी लाइफ सेविंग केमिकल्स होते हैं उनमें से अधिकतर तुलसी जी में पाए जाते हैं। और ये जो पौधा होता है इसकी एक खास बात और है फ्रेंड्स कि ये 24 घंटे ऑक्सीजन छोड़ता है। इन्हीं सब कारणों से हमारा जो धर्म है, हिंदू धर्म में इसे एक पूजनीय पौधा कहते हैं, जिसका घर में होना कंपलसरी बताया गया है। अच्छा, नहीं तो अगर इसे हम धर्म से ना जोड़ते तो ये पौधा भी दूसरी जड़ी बूटियों की तरह कभी का विलुप्त हो चुका होता। फ्रेंड्स, क्या आपको पता है कि लगभग 10% जड़ी बूटियां जो हैं, पेड़ पौधे इस धरती पर से विलुप्त हो चुके हैं। ठीक है, तो अगर हमें अपने आप को बचाना है और हमें इन जड़ी बूटियों की रक्षा करनी ही होगी। फ्रेंड्स, आयुर्वेद जो एक मेडिकल की सबसे पुरानी और बड़ी शाखा है, उसमें हर औषधि यानी हर हर्ब को तोड़ने का समय, उसका मुहूर्त, उपयोग करने की विधि और उसे कितनी मात्रा में लेनी चाहिए, इन सब का बहुत डिटेल में वर्णन किया गया है। पर हम सब तो आयुर्वेद को पढ़ नहीं सकते, इसलिए हमें अपने धर्म ग्रंथों या अपने धर्म गुरुओं की बताई गई बातों की तरफ ध्यान देना चाहिए। इसी तरह तुलसी दस को दल जो होता है, तुलसी का पत्ता जो होता है, उसे खाने का भी एक विशेष नियम बना दिया। तुलसी जी को चबा चबा कर नहीं खाना चाहिए, क्योंकि तुलसी में नेचुरल पारा होता है, पारा यानी कि मरकरी। और अगर हम इसके पत्तों को चबा चबा कर खाएंगे तो वो जो पारा है वो हमारे दांतों को खराब कर देगा। जो दांतों के ऊपर वाइट कलर का ये हार्ड इनेमल होता है वो धीरे धीरे कमज़ोर पड़ने लग जाएगा अगर हम रोज़ रोज़ इन्हें चबा कर खाएंगे।
तो इसलिए हमें तुलसी जी के पत्ते कभी चबा कर नहीं खाने चाहिए। और कहते हैं कि इसके पाँच पत्ते खाओ, क्योंकि अगर हम ज़्यादा खाएँगे, भाई मान ले सोचा भाई चलो खूब सारे खा लो एक दिन में ही, कोई बात नहीं, तो ओवरडोज हो जाएगी। तो इसलिए बारीक बारीक तोड़कर और निगल कर खाएं इन्हें, या फिर इसका काढ़ा बना कर पिए, तो इसका आपको बहुत अधिक लाभ होगा। और फ्रेंड्स, अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हमें संडे को तुलसी जी क्यों नहीं खानी चाहिए और ये पौधा हमें ईस्ट या नॉर्थ ईस्ट में ही क्यों रखना चाहिए। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो? अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। और अगर आप मेरे चैनल पर अभी तक नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you very much friends.